नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर बर्शा डेगवी कर्वा, मैं गाइनेकोलोजिस्ट हूँ और पिछले 30 साल से इस शेक्र में कारे रख हूँ गर्भावस्ता की पहले 6 हफतों की टेस्ट के बारे में आज हम जानतारी देगी गर्भावस्ता की जो पहले 6 हफते हैं ये शुरू गर्भ की एकदम शुरुवाती विकास की जीड़ी है इसमें मा के अंदर का जो बातावरण है जिसमें की उसका हीमोग्लोबिन, उसका थाईरोइड लेवल, उसकी शुगर लेवल ये सही होना बहुत ज़रूरी है हिमोग्लोबिन अगर कम है तो मा को थकान होगी ही लेकिन बच्चे को ऑक्सिजन कम मिलेगा थाईरोइड के सही लेवल नम होने से बच्चे के दिमाग के विकास बे असर बढ़ सकता है इसी तरह शुगर का सगी होना भी बहुत ज़रूरी है इसके अलावा मा की यूरिन में नहीं इंफेक्शन तो नहीं है ये जांच देना भी ज़रूरी है और सबसे उपर ब्लड ग्रूप का जानना बहुत ज़रूरी है अगर कोई आरेज नेगेटिव है तो उसके लिए आगे के कुछ सब्ताहों में कुछ अलग टेस्स करवाए जाएंगे इसकी जानकारी हमको होना चाहिए ये तो हुई खून और पेशाप की चांच के बार इस ये धारना बिद्कुल गलत है आज करीबन साथ साल से हम लोग सोनोग्राफिय कर रहे हैं और अगर कुछ इसका खराब परिणाम दिखाई देना होता तो इन सालों में हमारे सामने जलूर आजाता है अगर ली प्रेग्नेंसी की सोनोग्राफिय जादा करके छे हफतों में हम को दिखाई देने लिग जाते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे जरूर लाइक करें और शेयर करें अन्य वहिनाओं के साथ इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए विमनिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें गर्भावस्ता संबंधी सारी चांदकारी के लिए और डॉक्टर अडवाइस के लिए डाउनलोड करें ओमनिया आप इसका लिंक आपको ओमनिया चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा